क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में गरिमा योजना किस राज्य की सरकार ने लॉन्च की है? तो दूसरी तरफ जापान देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, राज्यसभा के उपसभापति के रूप में किसको ध्वनि मत से निर्विरोध चुन लिया गया है? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 16 सितंबर का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। यह वीडियो लास्ट तक देखे, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हाल ही में राज्यसभा का उपसभापति किसको चुन लिया गया है? राज्यसभा का उपसभापति हाल ही में निर्विरोध चुन लिया गया है हरिवंश नारायण सिंह को, एक बार फिर से दोबारा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है हरिवंश नारायण सिंह, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। तो देखो, राज्यसभा उपसभापति पद के लिए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के उम्मीदवार हरिवंश नारायण सिंह को ध्वनि मत से राज्यसभा का उपसभापति चुन लिया गया है। हरिवंश नारायण सिंह का जन्म 30 जून 1956 को बलिया जिले के सीताबदियारा गांव में हुआ था। तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि बलिया जिला किस राज्य में स्थित है? और साल 2014 में जेडीयू ने हरिवंश नारायण सिंह को राज्यसभा के लिए नामांकित किया था और इस तरह से हरिवंश नारायण सिंह पहली बार संसद तक पहुंचे थे। और जब यहां आप लोकेशन में देख सकते हैं दोस्तों, यह है बलिया जिला, लेकिन यह कौन सा राज्य है वो आपको आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। और आगे बात करें तो आपको राज्यसभा के दो महत्वपूर्ण पद के बारे में याद रखना है। राज्यसभा के सभापति कौन है? हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, वो राज्यसभा के सभापति होते हैं। और राज्यसभा के उपसभापति के रूप में निर्विरोध चुन लिया गया है हरिवंश नारायण सिंह को। और जब यहां हम जिक्र करते हैं राज्यसभा का, तो राज्यसभा का गठन हमारे संविधान के अनुच्छेद 80 के तहत किया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन से जुड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं आपके सामने रख रहा हूं, ध्यान से देखो। राज्यसभा के अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? 250, लेकिन वर्तमान में राज्यसभा के सदस्य है 245 और 245 सदस्यों में से निर्वाचित सदस्य कितने होते हैं? 233। और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य कितने होते हैं? 12। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 30 वर्ष। लेकिन लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए 25 वर्ष।
और राष्ट्रपति के लिए कितनी आयु? 35 वर्ष। और सभापति, सभापति सदन का सदस्य नहीं होता है, यह याद रखो, लेकिन उपसभापति सदन का सदस्य होता है। यह बेसिक इंफॉर्मेशन थी राज्यसभा के बारे में। और इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखूंगा। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में यूनाइटेड नेशंस के commission on status of women के सदस्य के रूप में किसको चुना गया? दोस्तों United Nations commission on the status of women के सदस्य के रूप में हमने दोस्तों चाइना को परास्त किया और चाइना को हराकर हमारा भारत देश इसका सदस्य बन गया है 4 साल के लिए। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है भारत। तो आर्थिक और सामाजिक परिषद यानी कि इको और सोशियोलॉजी, इकोनॉमिक एंड सोशल, आर्थिक और सामाजिक परिषद की संस्था यूनाइटेड नेशंस के commission on state of women के सदस्य के रूप में भारत को चुना गया है। और भारत किसको मात देते हुए इस आयोग का सदस्य बना है? चीन देश को मात देते हुए भारत इस आयोग का सदस्य बना है। और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। कौन से क्वेश्चन? भारत कब तक यूनाइटेड नेशंस के commission on status of women का सदस्य रहेगा? साल 2021 से लेकर साल 2025 तक, यानी कि तकरीबन 4 साल तक के लिए भारत इस आयोग में सदस्य बनेगा। और commission on status of women के लिए चुनाव किसने लड़ा था? 3 देश ने चुनाव लड़ा था, भारत, अफगानिस्तान और चीन। और इसमें भारत और अफगानिस्तान ने 54 सदस्यों के साथ मतदान में जीत हासिल की है, लेकिन चीन को आधे से भी कम वोट मिले, यानी कि हमने चीन को परास्त किया है। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में जापान के नए प्रधानमंत्री कौन बने? दोस्तों पहले तो आप मैप में देखिए कि यह द्वीपीय इस तरह का यह मैप, यह है जापान, और जापान इसके आसपास में कौन-कौन से देश स्थित है, तो यहाँ है सी ऑफ जापान, और यहाँ से आगे बढ़ते हुए नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, और यहाँ पर रूस, और यहाँ पर चाइना। लेकिन जापान देश के हाल ही के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं योशिहिदे सुगा। कौन? योशिहिदे सुगा जापान के नए प्रधानमंत्री, और वो शिंजो आबे के वो अनुगामी बन गए हैं योशिहिदे सुगा। ओके दोस्तों, तो जापान के सत्तारूढ़ दल का नाम क्या है? जो जापान में वर्तमान प्रधानमंत्री बन गए हैं वो लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के सदस्य है। और लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नए प्रमुख के रूप में किसको चुना गया है? योशिहिदे सुगा। यानी कि अब वो बन गए हैं जापान देश के प्रधानमंत्री। लेकिन शिंजो आबे ने अपने पद से इस्तीफा क्यों दिया, वो भी मैंने आपको बात बताई थी कि जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने इस्तीफा देने की घोषणा क्यों की। स्वास्थ्य समस्याओं के कारण शिंजो आबे ने अपना पद त्याग दिया, क्योंकि वो कहते थे कि मैं इस हालात में अपने देश की सेवा नहीं कर सकता। और जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री शिंजो आबे के उत्तराधिकारी के रूप में योशिहिदे सुगा को कितने वोट मिले हैं? 377। और जापान की संसद का नाम क्या है? जापान की संसद का नाम है डायट। जिस तरह हमारे भारत देश में पार्लियामेंट, जिस तरह रूस में ड्यूमा, इसी तरह जापान में डायट। चौथा क्वेश्चन, हाल ही में अमेरिका ने किस देश के साथ रक्षा सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए? अमेरिका देश ने हमारे ही पड़ोसी मुल्क जिसका नाम है मालदीव। दोस्तों यह एक द्वीपीय कंट्री है मालदीव, और मालदीव के साथ अमेरिका ने रक्षा सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है मालदीव। तो अमेरिका और मालदीव के बीच इस, इस रक्षा सहयोग समझौते का उद्देश्य क्या है? हिंद महासागर क्षेत्र में शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करना। और आपने भी न्यूज में पढ़ा या सुना होगा कि चीन का हिंद महासागर में अतिक्रमण बढ़ रहा है और इसीलिए यह समझौता मालदीव ने किया है अमेरिका के साथ। और हिंद महासागर में भूमध्य रेखा के एक डिग्री दक्षिण से आठ डिग्री उत्तर तक लगभग एक हजार से अधिक द्वीपों के साथ मालदीव भौगोलिक रूप से सबसे अधिक बिखरे हुए देशों में से एक है। और यहां दोस्तों आप मैप में देखिए कि यहां पर है हमारा इंडिया और यहां पर है यह मालदीव। तकरीबन एक हजार से अधिक द्वीपों में बटा हुआ है यह मालदीव। यहां आप जूम करके देख सकते हैं। तो मालदीव के साथ समझौता किया है अमेरिका ने और यह द्वीप समूह हिंद महासागर में लगभग नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्रफल कवर करता है और चीन के अतिक्रमण को रोकने के लिए यह अहम कदम माना जाता है। और यहां आप मैप में देख सकते हैं मालदीव जो बहुत से सारे द्वीपीय टुकड़ों में बटा हुआ है और हिंद महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है और समुद्र तल से ऊपर एक औसत 1.5 मीटर यानी कि 4 फीट 11 इंच जमीनी स्तर के साथ यह ग्रह का सबसे लघुत्तम देश है। और मालदीव की कैपिटल का नाम क्या है? माले। और मालदीव के राष्ट्रपति कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोलिह। और मालदीव की करेंसी है मालदीवी रुपया। पांचवा क्वेश्चन, भारत ने किसके साथ मिलकर द्विपक्षीय टू प्लस टू अंतर सत्रीय बैठक का आयोजन किया? दोस्तों इस तरह की प्रतिवर्ष भारत बैठक आयोजित करता है, नाम है द्विपक्षीय टू प्लस टू अंतर सत्रीय बैठक। और हमारा देश अमेरिका देश के साथ, किसके? अमेरिका देश के साथ इस तरह का आयोजन करता है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अमेरिका। तो द्विपक्षीय टू प्लस टू अंतर सत्रीय बैठक के दौरान दोनों पक्षों ने रक्षा, सुरक्षा और विदेश नीति क्षेत्रों में द्विपक्षीय संबंधों में प्रगति और विकासशील बातों की समीक्षा की है। तो यहां जब टू प्लस टू समझौता है तो यहां टू प्लस टू बैठक में हमारे भारत देश के प्रतिनिधित्व किसने किए? तो यहां आप देख सकते हैं इन दोनों ने हमारा भारत की ओर से प्रतिनिधित्व किया। तो भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किसने किया है? विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव सुश्री वाणी राव और रक्षा मंत्रालय में संयुक्त सचिव श्री सोमनाथ घोष ने हमारे भारत देश की ओर से प्रतिनिधित्व किया। तो दूसरी तरफ अमेरिकी प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किसने किया है? अमेरिकी राज्य विभाग में दक्षिण और मध्य एशियाई मामलों के ब्यूरो के वरिष्ठ अधिकारी नाम है श्री डीन थॉम्पसन और दूसरे व्यक्ति अमेरिकी रक्षा विभाग में भारत प्रशांत सुरक्षा मामले के कार्यवाहक सहायक सचिव श्री डेविड हेलवे ने अमेरिका के प्रतिनिधि मंडल की ओर से नेतृत्व किया। छठा क्वेश्चन, राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2020 अनुसार होम्योपैथी आयोग में कितने सदस्य होंगे? दोस्तों हाल ही में मानसून सत्र जारी हो चुका है और हाल ही में लोकसभा में इस तरह का विधेयक पारित किया गया, जो कि मार्च 2020 में ही राज्यसभा ने इस विधेयक को पारित किया था, लेकिन लोकसभा में वो रिक्त था, यानी कि वो बाकी था। तो हाल ही में यह राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2020 पारित हुआ है। तो इसी के अनुसार होम्योपैथी आयोग में तकरीबन कितने 20 सदस्य होंगे, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। और दो विधेयक पारित किए गए हैं, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा कि संसद का मानसून सत्र के पहले दिन संसद ने लोकसभा की मंजूरी के साथ राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2020 और इसी के साथ साथ राष्ट्रीय भारतीय चिकित्सा पद्धति विधेयक 2020 पारित किया। दो विधेयक पारित किए और इस वर्ष बजट सत्र के दौरान 19 मार्च को ही राज्यसभा इन विधेयकों को पारित कर चुकी है और इसीलिए राज्यसभा में पारित करना अनिवार्य नहीं है। और बात करते हैं इसी विधेयकों की, तो इन विधेयकों का उद्देश्य क्या है? होम्योपैथी तथा भारतीय चिकित्सा पद्धति के लिए उच्च स्तरीय चिकित्सकों की उपलब्धता सुनिश्चित करना। और राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2020 राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग की स्थापना के लिए किसका स्थान लेगा? तो यह जो विधेयक पारित किया गया है वो स्थान लेने जा रहा है होम्योपैथी केंद्रीय परिषद अधिनियम 1973 का। और जब बात करते हैं होम्योपैथी आयोग की, तो होम्योपैथी आयोग के सदस्य के रूप में कौन शामिल होंगे? तो इस विधेयक के तहत इसमें पहले तो 20 सदस्य होंगे। कितने? 20, जिसमें से एक अध्यक्ष, होम्योपैथी शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष वो भी सदस्य होंगे, राष्ट्रीय होम्योपैथी संस्थान के महानिदेशक निदेशक भी इस आयोग के सदस्य होंगे। और इसी के साथ साथ होम्योपैथी के लिए चिकित्सा समीक्षा और रेटिंग बोर्ड के अध्यक्ष और कुछ अन्य सदस्य इस आयोग में शामिल होंगे। इसी तरह 20 सदस्यों से होम्योपैथी आयोग बनेगा। और दूसरा जो विधेयक पारित किया गया है इसका नाम है राष्ट्रीय भारतीय चिकित्सा पद्धति आयोग विधेयक 2020। तो यह विधेयक किसका स्थान लेगा? भारतीय चिकित्सा केंद्रीय परिषद अधिनियम 1970 का स्थान लेगा। और राष्ट्रीय भारतीय चिकित्सा पद्धति आयोग का गठन किया जाएगा। और आयोग में सदस्यों के रूप में कौन शामिल होंगे? आयुर्वेद बोर्ड के अध्यक्ष, यूनानी बोर्ड के अध्यक्ष और कुल 29 सदस्य से बनेगा यह आयोग। तो दोस्तों यह इंपॉर्टेंट विधेयक पारित किए गए हैं, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए क्लास वन टू की Examination के लिए यह मोस्ट इंपॉर्टेंट बात। सातवां क्वेश्चन, भारत में प्रतिवर्ष अभियंता दिवस कब मनाया जाता है? अभियंता दिवस इंग्लिश में बोले तो इंजीनियर्स डे प्रतिवर्ष हमारे भारत देश में मनाया जाता है 15 सितंबर को, यानी कि कल ही इंजीनियर्स डे मनाया गया। लेकिन किस महानुभाव की याद में यह इंजीनियर्स डे मनाया जाता है? नेशनल इंजीनियर्स डे किसकी याद में मनाया जाता है? हमारे इस महानुभाव की याद में। इस महानुभाव का नाम है एम विश्वेश्वरैया, पूरा नाम है मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया। और इस महानुभाव का जन्मदिन 15 सितंबर को अभियंता दिवस के रूप में मनाया जाता है। और सर एम वी के रूप में जाने जाने वाले हे एम विश्वेश्वरैया एक विश्व प्रसिद्ध सिविल इंजीनियर थे जो सिंचाई डिजाइनर के मास्टर थे, सिंचाई डिजाइन के मास्टर थे हमारे यह एक जाने माने इंजीनियर। और उन्हें कई लोगों द्वारा इंजीनियरों के जनक के रूप में भी जाना जाता है। और इस महानुभाव के बारे में, इस बांध के बारे में हम चर्चा करते हैं। तो 1924 में सर एम वी ने कृष्णा राज सागर झील और बांध को डिजाइन किया और इसका निरीक्षण किया और यह उस समय का भारत में सबसे बड़ा जलाशय बना था। यहां आप इमेज में देख सकते हैं। दोस्तों इसका नाम मत भूलिएगा, नाम है कृष्णा राज सागर झील और बांध, दोनों देख सकते हैं। लेकिन किस राज्य में स्थित है इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है।
एम विश्वेश्वरैया को 1955 में इंजीनियरिंग और शिक्षा के क्षेत्र में उनके कार्य के लिए भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। यहां पढ़ सकते हैं, भारत रत्न से सम्मानित हमारे यह इंजीनियर, और इसी की याद में जब हम यह दिवस मनाते हैं तो उन्हें जॉर्ज पंचम द्वारा ब्रिटिश नाइटहुड किंग से सम्मानित किया गया था और इसलिए आपको इस महानुभाव के बारे में याद रखना चाहिए। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में formula one Tuscan grand prix 2020 किसने जीते? दोस्तों एक कार रेस है जिसका नाम है formula one Tuscan grand prix और यह 2020 का इस इवेंट का यह पहला ही संस्करण था और इसमें पहली बार इसको जीत लिया है लुइस हैमिल्टन ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है लुइस हैमिल्टन। और लुइस हैमिल्टन ग्रेट ब्रिटेन में मर्सिडीज रेसर है। कौन सी कंपनी? मर्सिडीज के रेसर है लुइस हैमिल्टन। और F one Tuscan grand prix 2020 कहां आयोजित की गई थी? इटली के मुगेलो सर्किट में इस इवेंट को आयोजित किया गया। यह इस सीजन की उनकी लुइस हैमिल्टन की छठवीं जीत थी और उनके करियर की यह नब्बेवीं जीत एफ वन जीत थी। दोस्तों वो वर्ल्ड रिकॉर्ड से सिर्फ एक कदम दूर है, क्योंकि एक जो वर्ल्ड रेसर है इसका रिकॉर्ड है 91 और यह लुइस हैमिल्टन पहुंच गए हैं 90 पर। और इस रेस में वाल्टेरी बोटास जो फिनलैंड मर्सिडीज से है वो दूसरे स्थान पर रहे, जबकि अलेक्जेंडर एल्बोन वो थाईलैंड के रेड बुल से जुड़े हुए हैं वो तीसरे स्थान पर रहे। और टस्कन ग्रांड प्रिक्स यह पहला संस्करण 2020 फार्मूला वन वर्ल्ड चैंपियन की नौवीं रेस थी। ओके दोस्तों, नवा क्वेश्चन, स्वच्छता कर्मचारियों के लिए गरिमा योजना किसने शुरू की? स्वच्छता कर्मचारियों के लिए गरिमा योजना हाल ही में ओडिशा सरकार ने शुरू की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ओडिशा सरकार। और ओडिशा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक, जिन्होंने इस गरिमा योजना की घोषणा की है। तो गरिमा नामक नई योजना किसके द्वारा शुरू की गई? इस तरह का यदि क्वेश्चन आए तो आंसर बनता है ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक द्वारा इस गरिमा नामक नई परियोजना को शुरू किया गया है। और इस योजना का उद्देश्य क्या है? राज्य में कोर स्वच्छता कर्मियों की आर्थिक सुरक्षा और सामाजिक प्रतिष्ठा सुनिश्चित करना। बहुत ही अच्छा कदम उठाया गया है। और यहां आप देख सकते हैं जो स्वच्छता कर्मी है इसकी गरिमा भी यहां होनी चाहिए और इसीलिए ओडिशा सरकार ने इसे लॉन्च किया है। और सरकार ने योजना के कार्यान्वयन के लिए तकनीकी सहायता प्रदान करने के लिए किसके साथ समझौता किया?
नॉट फॉर प्रॉफिट संगठन अर्बन मैनेजमेंट सेंटर के साथ तकनीकी सहयोग लिया है। और राज्य सरकार ने गरिमा योजना के लिए कितने रुपए का आवंटन किया है? 50 करोड़ का आवंटन किया है। और स्वच्छता कर्मचारियों के काम के घंटे प्रतिदिन 6 घंटे तक सीमित रहेंगे। ओके दोस्तों, और जब इसे इस योजना को शुरू किया है ओडिशा ने, तो आप मैप में देखिए, यहां पर पश्चिम बंगाल, यहां पर झारखंड, छत्तीसगढ़ और यहां आंध्र प्रदेश से सटा हुआ है यह ओडिशा राज्य। और यहां पर एक व्हीलर द्वीप भी स्थित है, जहां से हाल ही में एक सफल परीक्षण हमारे भारत द्वारा किया गया है। और ओडिशा का गठन कब हुआ? 1 अप्रैल 1936 को। और इसीलिए 1 अप्रैल को प्रतिवर्ष उत्कल दिवस मनाया जाता है। ओडिशा की राजधानी का नाम है भुवनेश्वर और ओडिशा के वर्तमान राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल। और ओडिशा के वर्तमान मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक। और ओडिशा का लोक नृत्य है ओडिसी। और ओडिशा में यह है जगन्नाथ रथ यात्रा और वह पुरी में आयोजित होती है। और इस रथ यात्रा को दोस्तों राज्य उत्सव का दर्जा दिया गया है। दसवां क्वेश्चन, विश्व स्तर पर हर साल 15 सितंबर को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? दोस्तों प्रतिवर्ष 15 सितंबर हमारे विश्व भर में मनाया जाता है लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो पहली बार लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया था? वर्ष 2008 में। और इस दिवस को 2007 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा लोकतंत्र के प्रचार और समेकन के लिए समर्पित राष्ट्रीय कार्यक्रमों को मजबूत करने के लिए एक प्रस्ताव के माध्यम से घोषित किया गया था। और इसीलिए 2008 से प्रतिवर्ष मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय दिवस, लेकिन लोकतंत्र का। और हमारा भारत देश विश्व का सबसे बड़ा यह लोकतंत्र वाला दिवस है। इंग्लिश में बोले तो इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी। कब मनाया जाता है दोस्तों? 15 सितंबर को। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सिटी ग्रुप की पहली महिला सीईओ कौन बनी? दोस्तों सिटी ग्रुप की पहली महिला चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन गई है जेन फ्रेजर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जेन फ्रेजर। आप यहां इमेज में देख सकते हैं जेन फ्रेजर को। लेकिन जेन फ्रेजर किसका स्थान लेंगी? माइकल कॉर्बेट का। किसका? माइकल कॉर्बेट का स्थान लेगी यह जेन फ्रेजर। और जेन फ्रेजर इस प्रमुख वैश्विक बैंक की पहली महिला सीईओ होंगी। और माइकल कॉर्बेट फरवरी 2021 में सेवानिवृत्त हो रहे हैं और उसके बाद यह अपना पदभार संभालेंगी। और जब बात करते हैं सिटी ग्रुप की, तो सिटी ग्रुप जिसका हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में। सिटी ग्रुप की स्थापना 8 अक्टूबर 1998 को हुई। और सिटी ग्रुप की अब नई सीईओ कौन बनने जा रही है दोस्तों? जेन फ्रेजर। नाम मत भूलिएगा।
बारहवां क्वेश्चन, चीन की एक टेक्नोलॉजी कंपनी द्वारा किस देश के दस हजार से अधिक लोगों और संगठनों पर सक्रिय रूप से निगरानी की जा रही है? दोस्तों यहां एक चौंकाने वाला क्वेश्चन आपके सामने है कि चीन की एक टेक्नोलॉजी कंपनी द्वारा एक देश के दस हजार से अधिक लोगों या संगठनों पर बारीकी से नजर रखी जा रही है, निगरानी की जा रही है। और इस देश का नाम दोस्तों हमारा ही भारत देश है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी भारत। तो देखो, इंडियन एक्सप्रेस अखबार द्वारा की गई स्वतंत्र जांच के अनुसार चीन की एक टेक्नोलॉजी कंपनी द्वारा भारत के दस हजार से अधिक लोग और संगठनों पर सक्रिय रूप से निगरानी की जा रही है। और इस निगरानी में हमारे देश के राष्ट्रपति, हमारे देश के प्रधानमंत्री, हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, हमारे सीडीएस और पूर्व हमारे देश के प्रधानमंत्री, और यहां आप देख सकते हैं दोस्तों ऐसी ही बड़ी हस्तियों के सामने नजर रखने जा रही है चीन देश की कंपनी। और जांच के मुताबिक चीन के शेंजेन में स्थित Zhenhua data information technology company limited द्वारा भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और थल सेना, नौसेना तथा वायुसेना के अधिकारियों समेत कई अन्य प्रमुख लोगों पर और संस्थानों पर निगरानी रखी जा रही है। और दोस्तों यहां हमारे भारत देश के लिए यह चिंता का विषय बन सकता है। और यह जब निगरानी की जा रही है एक टेक्नोलॉजी कंपनी के द्वारा, तो इस टेक्नोलॉजी को हम कह सकते हैं हाइब्रिड वारफेयर। तो हाइब्रिड वारफेयर क्या होती है? हाइब्रिड वारफेयर को अपने शत्रु पर गैर सैन्य तरीकों से वर्चस्व कायम करने की आधुनिक पद्धति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। तो दोस्तों आपको इसी शब्द का मीनिंग पता होना चाहिए। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में केयर ने चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी में कितने प्रतिशत तक गिरावट का अनुमान जताया है? दोस्तों केयर एक हमारे भारत देश की एक रेटिंग एजेंसी है और हमारे भारत देश का वित्तीय वर्ष यानी कि चालू वित्तीय वर्ष 2020-21 का भारत का जीडीपी दर माइनस आठ से माइनस आठ पॉइंट दो हो सकता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। और केयर रेटिंग एक भारतीय रेटिंग एजेंसी है और उनका यह अनुमान उन्होंने पहले जारी किया था वो था माइनस छह पॉइंट चार प्रतिशत, लेकिन हाल ही में केयर रेटिंग एजेंसी में इसमें सुधार किया है और अनुमान लगाया है कि चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी है वो माइनस एट पॉइंट जीरो से एट माइनस एट पॉइंट टू तक रहेगी। और केयर रेटिंग की बात करें तो केयर रेटिंग की स्थापना उन्नीस में हुई। इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है और केयर रेटिंग के एमडी एंड सीईओ कौन है? अजय महाजन, जो इमेज में देख सकते हैं। और दोस्तों अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में यूएस ओपन 2020 महिला सिंगल्स का खिताब किसने जीता? महिला सिंगल्स का खिताब इस जापानीज टेनिस प्लेयर जिसका नाम है नाओमी ओसाका ने जीत लिया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है नाओमी ओसाका। और इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है बामपनिया शनि, वो गुजरात के महुसा महुआ से बिलोंग करते हैं। किरण भाई कोडारवी, उन्होंने भी साबरकांठा गुजरात से इस क्वेश्चन का सही आंसर भेजा। मेर सोनल फ्रॉम गुजरात सुरेंद्रनगर सायला से। जिग्नेश पंचाल, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर लिखा। तस्लीम कुरैशी और चेतन जे राजपूत, वो गुजरात के नवसारी से है। तो आपका भी हमारे चैनल में स्वागत है। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है, उनमें से है दीपिका मेवाड़ा, वो मध्य प्रदेश उज्जैन से बिलोंग करती है, उनका भी इस यह क्वेश्चन सही। और नीलेश पाटनवाड़िया, अरबाज खान फ्रॉम गुजरात अमरेली से, शिवानी सोलंकी कच्छ गुजरात से, मणिकांत पंडित, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर लिखा। सांकलिया प्रकाश फ्रॉम गुजरात के बोटाद से, और हितेश शेख, और वो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं गुजरात बोटाद गढ़ड़ा और रोजमाल से, तो उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। और गजरा राजेश, एम डी आजाद और जल्पा राणा फ्रॉम गुजरात गोधरा से, तो आपका भी हमारे चैनल में स्वागत है। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है, वो है एनी टाइम स्टडी, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। राजू दरजिया, वो भी गुजरात से, और दुधरेजिया दीपक, वो गुजरात के भावनगर से है। मोनिका जाखर, उन्होंने इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल में बताया। विकास कुमार जल गोविंद चाक, वो पिछले एक साल से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और अवकाश गोलीवाड़िया, भावना रोहित फ्रॉम गुजरात नडियाद से, मोनका चौधरी, मेनका चौधरी, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया, पहली बार हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो आपका भी हमारे चैनल में स्वागत है। और आर आर, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में सीमित स्थान में सबसे तेजी से योग के 100 आसन करने का विश्व कीर्तिमान किसने स्थापित किया? दोस्तों इस सिर्फ 12 साल की लड़की, हाल ही में वो कक्षा 7 में पढ़ती है और उन्होंने एक नया विश्व कीर्तिमान स्थापित किया है। सीमित स्थान में सबसे तेजी से योग के 100 आसन करने का नया विश्व कीर्तिमान। दोस्तों इस लड़की का नाम क्या है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और उनमें से सही आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों यह भारतीय मूल की लड़की है। और हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और आपके दोस्तों तक फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर कीजिए। मैं आपसे छोटी सी ही उम्मीद रखता हूं, साढ़े चार पांच घंटों की कड़ी मेहनत के बाद जब यह वीडियो बनकर तैयार होता है तो आपसे एक छोटी सी उम्मीद तो रखूंगा ही। तो दोस्तों प्लीज आप इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।